हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Sandhya Ratan kitchen में और एक नई रेसिपी के साथ। तो फ्रेंड्स देखिए, आज मैं लेके आई हूँ टेंगरा मछली की रेसिपी बहुत ही स्पेशल तरीके से। तो चलिए फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आज की जो मछली है वो बनने वाली है कुछ खास। तो देखिए कैसे जिंदा मछली आज ये लेके आए हैं, बहुत दिनों बाद मिला है। आमतौर पे ये जो मछलियाँ हैं बहुत ही जल्दी मर जाता है, तो आज बहुत मुश्किल से जिंदा मछली मिला है। तो इसकी रेसिपी आज मैं तैयार करने वाली हूँ बहुत ही अलग तरीके से और बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। तो बिना स्किप किए हुए फुल वॉच कीजिएगा, तभी आपको स्टेप बाय स्टेप पता चलेगा। तो देखिए ये जो मछलियाँ हैं सारा पानी से निकाल लिया है और इसको अब कर लेंगे कटिंग। तो कटिंग करने के बाद तो देखिए पेट में हमें हल्का सा ही चीरा लगा लेना है और अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना है। तो फ्रेंड्स सफाई करने के टाइम में हल्के हाथों से ही इसे साफ़ करना है, क्योंकि सारे मछलियों के अंदर अंडा भरा है। तो नमक के पानी से हम अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे, जो बहुत ही आसानी से हो जाता है साफ़। तो देखिए सारे मछलियों को मैंने कर लिया है साफ़। इस तरीके से हमें साफ़ करके कर लेना है तैयार। तो चलिए कुछ मसाले की तैयारी हम कर लेते हैं। तो देखिए मैंने एक टमाटर लिया है, दो इंच मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है, चार हरी मिर्च ली है और कलियाँ लिया है लहसुन के कुछ मैंने लगभग चालीस होंगे, और प्याज मैंने लिया है तीन, जिसको मैंने स्लाइस में कट कर लिया है। स्लाइस में नहीं, रफली कट कर लिया है, जिसको मैं चॉप करूँगी। तो देखिए एक इंच में अदरक का टुकड़ा, जिसमें हम लोग अदरक कूटते हैं, उसमें हमें डाल लेना है। हरी मिर्च हम डाल लेंगे और कुछ कलियाँ जो लहसुन के हैं वो भी हम इसमें डाल लेंगे। डालने के बाद हमें इसे अच्छे तरीके से कूट लेना है। और बाकी के जो प्याज मैंने रफली चॉप करके रखा है, सॉरी कट करके रखा है, इसको हम चॉप कर लेंगे इस तरीके से चॉपर में डाल के, ताकि जो मसाला हो उसमें बाइंडिंग बहुत ही अच्छा आए और बहुत ही झटपट से बने। तो चलिए मसाले को हम रेडी कर लेते हैं, प्याज को अलग कर देते हैं साइड में। उसके बाद हम कुछ मसाले भी तैयार कर लेंगे जो हम मसाले के लिए यूज़ करेंगे। तो इसमें हम डाल देंगे लहसुन जो मैंने रखा था आधा बचा के, वो इसमें हमें डाल देना है। और दो टुकड़ों मैंने इसमें अदरक डाल दिया है और प्याज को मैंने इस तरीके से काट लिया है और पिछले वाले हिस्से को मैंने निकाल दिया है। सारे चीज़ों को पीस लेंगे तो वापस से आ जाते हैं हम मछलियों की तरफ। तो देखिए मछलियाँ जो है मैंने रख लिया है और जो मैंने मसाला आपको दिखाया वो मैंने इस तरीके से कूट लिया है। तो बहुत ही अच्छे तरीके से आपको कूट लेना है। आपको दिख रहा होगा इसका टेक्सचर किस तरीके से कूटना है। ज़्यादा बारीक नहीं करना है, हल्का सा दरदरा टाइप का है, उस टाइप से आपको लेना है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मैंने इसमें नमक का इस्तेमाल किया है। उसके बाद मैं इसमें डाल दूंगी थोड़ा सा सरसों का तेल, लगभग एक चम्मच। तो ये सारी चीज़ों को हम डालने के बाद इसे कर लेंगे मिक्स। बहुत ही अच्छे तरीके से आपको मिक्स करना है क्योंकि आज की जो मछली है मैं इसे फ्राई करके नहीं बनाऊँगी, बिना फ्राई किए हुए बनाऊँगी। तो इसीलिए फ्रेंड्स सारी चीज़ आप बारीकी से देखना, बिना फ्राई किए हुए भी ये बहुत अच्छा बनाएगा और इसका जो एक स्मेल रहता है वो भी इसमें नहीं रहेगा क्योंकि मैंने जिस तरीके से मैरिनेट किया है आप उसी तरीके से करना। बहुत ही अच्छी बनती है ये, खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो सारे चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। लहसुन, अदरक और हरी मिर्च जो मैंने इसमें डाला है मैरिनेट करने के लिए, इसका जो कच्चापन का एक स्मेल आता है ना वो इससे निकल जाता है। इसको मिक्स करने के बाद हम रख देंगे 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए, तब तक हम कर लेंगे मसाले की तैयारी। तो देखिए फ्रेंड्स, कढ़ाई मैंने गरम कर लिया है, इसमें डाल दिया है मैंने सरसों का तेल, तीन चम्मच मैंने सरसों का तेल डाला है, तीन मैंने तेजपत्ता इस्तेमाल किया है और छोटे चम्मच से ही हम जीरा ले लेंगे तड़के के लिए, दो चम्मच मैंने इसमें जीरा का इस्तेमाल किया है। सारी चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और चलाते हुए हम इसे जीरा अच्छे से जब चटक जाए तब तक हमें इसे भून लेना है और जो तेज़पत्ता है इसका जब फ्लेवर आने लगे तब हम इसमें डालेंगे चॉप किए हुए सारे प्याज को। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज को मैंने बहुत ही बारीक चॉप नहीं किया है, हल्का सा दरदरा है ताकि जो मसाला इसका तैयार हो बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार हो और अच्छे तरीके से भुन जाए। अगर आप प्याज को कद्दूकस करके लेते थे या फिर मिक्सी में पीस के लेते तो मसाले का टेक्सचर अच्छा तो आता लेकिन मसाला जो है वो अच्छे से भुनता नहीं, उसका कच्चापन फ्लेवर रह जाता। इसलिए आप जब भी प्याज को इसमें इस्तेमाल करें इसी तरीके से दरदरा चॉप करके ही इस्तेमाल करें, इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है और मसाले की वाइंडिंग तो ऑलरेडी अच्छी ही आती है। तो देखिए इस स्टेज तक हमें प्याज को भूनना है ब्राउन होने तक। उसके बाद हमने जो टमाटर, लहसुन, अदरक का पेस्ट तैयार किया था वो हम इसमें डाल देंगे। डालने के बाद उसी कटोरी से हम थोड़ा सा उसको धोते हुए पानी भी डालेंगे ताकि मसाला थोड़ा सा भी वेस्ट ना हो। सारी चीज़ों को डालने के बाद हम इसे चलाते हुए अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कुछ सूखे मसाले। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने एक चम्मच लिया है जीरा पाउडर और एक चम्मच मैं इसमें ले लूँगी धनिया पाउडर। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, क्योंकि हल्दी जो है मैंने मछली में भी मैरिनेट करने के लिए इस्तेमाल किया था, तो आधा चम्मच काफ़ी है। आधा चम्मच ही हम ले लेंगे नमक। तो फ्रेंड्स नमक जो है आप ध्यान से यूज़ करें क्योंकि पहले भी मैंने नमक का इस्तेमाल किया है। और मैं इसने इसमें इस्तेमाल किया है लाल मिर्च जो तीखी वाली है वो मैंने लिया है इसमें आधा चम्मच। तो मिर्च का भी आप इस्तेमाल ध्यान से करें क्योंकि मैंने हरी मिर्च का भी इस्तेमाल किया है। आप उसी हिसाब से मिर्च अपने हिसाब से इसमें इस्तेमाल करें। सारे मसाले को हम अच्छे तरीके से कर लेंगे मिक्स। मिक्स करने के बाद एक से डेढ़ मिनट तक हम इसे चलाते हुए पकाएँगे। देखिए इस तरीके से खुले में ही आपको पकाना है। जब मसाले में बुलबुले आने लगे उसके बाद आपको ढक के पकाना है। गैस का फ्लेम कर देना है एकदम मीडियम पे।
बीच बीच में आपको मसाले को चलाते रहना है ताकि नीचे से लगे नहीं। तो देखिए मैं मसाले का टेक्सचर बहुत हद तक बहुत ही अच्छा आ गया है। तो आपको इसी तरीके से बीच बीच में मसाले को चलाते रहना है और भूनते हुए इसे पका लेना है। जैसा कि देख सकते हैं, मैं अच्छे तरीके से इसे चलाते हुए मिक्स करते हुए ओपन में ही मसाले को पका रही हूँ, क्योंकि मैंने ये दो से तीन मिनट तक इसे ढक के पका लिया है। इसी वजह से मैं इसे ओपन में ही अब पका रही हूँ। ज़्यादा देर तक आपको ढक के पकाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सारे मसाले को मैंने उसी तरीके से इस्तेमाल किया है ताकि जल्दी से पके। तो जैसे आपको लगे कि मसाला जो है कढ़ाई में लग रही है और मसाले जो है दरदरा दानेदार दिख रहा है, तो अब आपको इसमें पानी डाल देना है, लगभग आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा। मछली आप जिस हिसाब से ले उसी हिसाब से आप इसमें पानी डालें, क्योंकि इसमें ग्रेवी का हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये जो है थिक थिक टाइप का ही रहेगा मिक्स, एकदम मसालेदार। इसके बाद जब इसमें उबाल आ जाए उसके बाद हम जो मैरिनेट किए हुए हैं सारे मछलियों को हम डाल देंगे। सारे मछलियों को आपको एक एक करके डाल देना है इस तरीके से, और जो मसाले हैं वो भी हम इसमें डाल देंगे। देखिए इस तरीके से आपको डाल देना है। सारे चीज़ों को डालने के बाद हम अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। जो मसाले हैं वो हमें अच्छे तरीके से इस तरीके से मिक्स कर लेना है, ताकि जो मछलियाँ हैं उसमें एकदम अच्छे तरीके से मसाला मिक्स हो जाए। और आपको यह ध्यान रखना है कि पानी आप उतना डालें कि मछलियाँ जो हैं एकदम मसाले के अंदर डूब जाए, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसी तरीके से आपको रखना है, ना ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत है और ना ही बहुत ज़्यादा कम, क्योंकि मछलियाँ जो है वो भी हमें इसमें पकाना है। गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे। मीडियम करने के बाद हम इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। तीन से चार मिनट तक जब हो जाए तब हम इसे फिर से ओपन करना है। उसके बाद हमें अच्छे तरीके से चलाते हुए मिक्स कर देना है ताकि चारों ओर से मछलियाँ बहुत ही अच्छे तरीके से पके। तो फ्रेंड्स ध्यान रखें, आपको हल्के हाथों से इसे चलाना है, नहीं तो मछलियाँ जो है वो टूट जाएगी। इसीलिए आपको हल्के हाथों से ही मछलियों को चलाते हुए पकाना है। तो इसी तरीके से हम इसे चला देंगे। उसके बाद वापस से हम ढक देंगे एक से डेढ़ मिनट तक और। तो फ्रेंड्स ये जो रेसिपी है बहुत ही अमेजिंग बनती है और ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। मैंने इसे बनाया है, लगभग 25 मिनट लगे हैं इसे तैयार होने में, 10 मिनट तैयार करने में। तो इतना टाइम में ये बन के हो जाता है तैयार और चावल के साथ खाने में बहुत ही अमेजिंग लगती है। वापस हम इसे ढके पका लेंगे दो से तीन मिनट। तो देखिए फाइनली ये पक्के हो गया है तैयार। मछली जो है देखिए तेल अलग से दिख रहा है हमें, बस इसी टेक्सचर तक हमें इसे पकाना है और हल्के हाथों से ही हम गरम मसाले को मिक्स कर देंगे। आखिर में हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। तो फ्रेंड्स धनिया अगर आपको पसंद हो, धनिया हरा धनिया, तो आप उसमें यूज़ कर सकते हैं, उसका भी स्वाद इसमें बहुत ही अच्छा आता है।
तो इस तरीके से हल्के हाथों से हम इसे मिक्स कर देंगे और बस आधा मिनट तक ही हमें इसे और पकाना है। तो देखिए जैसा कि मैं चारों तरफ़ से कलछी को घुमाते हुए चला रही हूँ, ज़्यादा हिला डुला नहीं रही, आपको हल्के हाथों से ही करना है, नहीं तो मछलियाँ जो है वो टूट जाएगी। बहुत ही अच्छे से पक चुका है, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ रहा है। आप पुलाव के साथ भी इसे सर्व कर सकते हो, बहुत अमेजिंग लगती है खाने में। मैं इसे सादा चावल के साथ सर्व करने वाली हूँ आज। और तो देखिए मछलियाँ जो हैं बनके तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करके चैनल में नए हो तो बेल आइकन को प्रेस ज़रूर से कीजिएगा। तो आज की जो टेंगरा मछली की रेसिपी तैयार है सर्व करने के लिए। तो फ्रेंड आप लोग भी झटपट बनाएं और फटाफट खाएं और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ एंजॉय करें। इतनी मज़ेदार सी रेसिपी जो बहुत ही कम मेहनत में बनने वाली है और बहुत ही आसानी से बनने वाली है और इतने कम टाइम में बनने वाली है, गर्मियों में बनाएं और बिना बिन किसी झिझक के आराम से खाएं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और स्वाद में भी बहुत ही अमेजिंग है। ज़्यादा देर तक आपको रसोई में रहने की भी ज़रूरत नहीं है, तो फटाफट से एंजॉय करें। फिर मिलते हैं अगले ऐसे ही तुरंत झटपट और स्वादिष्ट बनने वाले रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खुश रहे, मस्त रहे, स्वस्थ रहे। Thank you, bye bye. फिर मिलते हैं अगले नई रेसिपी के साथ।